नमस्कार दोस्तों, rysonsgarage में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग इस Honda Activa 3G का Speedometer Cable replace करेंगे। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट किए चालू करते हैं। तो पहले आपको इस हेडलाइट के बैक कवर को चार स्क्रूज रहते हैं, ये चारों स्क्रूज आपको पहले निकालने हैं। और ये चारों स्क्रूज निकालने के बाद आपके फ्रंट फेयरिंग के नीचे एक स्क्रू रहेगा। इधर मेरा नहीं है इसलिए फेयरिंग आराम से बाहर निकल रहा है। और इधर आप देख सकते हैं इधर एक स्क्रू रहता है, ये भी आपको निकालना है फेयरिंग खींचने से पहले। और अगर आपके गाड़ी के ऊपर रेयर व्यू मिरर्स है तो वो भी आपको निकालने हैं फेयरिंग बाहर खींचने से पहले। तो वो सब निकालने के बाद आपका फेयरिंग आराम से ऐसे बाहर निकलेगा। फिर सब साइड लाइट्स और हेडलाइट का कनेक्शन छोड़े ये प्लग खींच के, और वो सब कनेक्शन छोड़ने के बाद आपका हेडलाइट फेयरिंग जो है वो गाड़ी से अलग हो जाएगा। और अब आप स्पीडोमीटर के पास आराम से काम कर सकते हो। आपको सिर्फ हेडलाइट का फेयरिंग निकालना है और कोई भी फेयरिंग नहीं निकालना है। इधर मैंने निकाला हुआ है क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये कैसे करते हैं वो। तो हेडलाइट का फेयरिंग निकालने के बाद आपको स्पीडोमीटर का केबल जो है वो ऐसे घुमा के स्पीडोमीटर से अलग करना है। फिर आपको नीचे टायर के पास आना है और Speedometer Cable को ऐसे स्क्रू ड्राइवर डाल के स्लॉट में से बाहर निकालना है। ऐसे आराम से बाहर निकलेगा, इस, इसको कोई स्क्रूज नहीं रहेंगे। इधर मैंने पूरा टायर बाहर निकाला हुआ है क्योंकि मुझे और कुछ काम था, लेकिन आपको वो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। फिर आपको आपका नया Speedometer Cable जो है जो आपने लाया है वो लेना है और आपको उसको पुराने Speedometer Cable जो है टायर के साइड में उसको ऐसे टेप लगा के या रस्सी लेके अच्छी तरह से टाइट बांधना है, जैसे मैंने इधर किया है। और फिर आपको आपका पुराना Speedometer Cable जो है वो ऊपर से ऐसे खींचना है, नीचे केबल को थोड़ा हिलाए अगर ठीक से ऊपर नहीं आ रहा है तो। और ऐसे खींचने से आपका नया Speedometer Cable जो है वो सब साइड में ऐसे पास होके इधर से बाहर निकलेगा। फिर आपको वो टेप छोड़नी है। इधर आपको मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि बाइक के कोई भी केबल चेंज करते समय केबल कनेक्ट करना बहुत ही इजी होता है, लेकिन उसको जो गाड़ी में से पास करना पड़ता है वही मुश्किल चीज़ होती है। तो सबसे मुश्किल चीज़ आपने इधर कर ली है, स्पीडोमीटर आपने पास कर दिया है। फिर आपको ऊपर के साइड में आना है और आपका नया केबल जो है वो ऐसे स्पीडोमीटर के अंदर डालना है और उसका व्हील जो है वो ऐसे अच्छी तरह से टाइट करना है। फिर आपको नीचे आना है टायर के पास और इधर आप देख सकते हैं जैसे आपने निकाला था वैसे ही इस केबल को ऐसे अंदर ढकेल के अच्छी तरह से प्रेस करना है और ऐसे एक क्लिक करके आवाज़ आएगा जिससे आपको मालूम पड़ेगा कि आपका Speedometer Cable ठीक से अंदर जा चुका है। तो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा तो लाइक, शेयर और subscribe करने के लिए याद रखिएगा और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आ जाए। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।